नमस्कार बच्चों, आज हम व्यवसायिक अध्ययन पुस्तक के दूसरे भाग का बारहवां अध्याय उपभोक्ता संरक्षण शुरू करने जा रहे हैं। यह अध्याय संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण अध्याय है। इस अध्याय में हम उपभोक्ताओं से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को सीखेंगे। वह भारत में उनके संरक्षण के लिए उठाए गए विभिन्न कदमों या उसके लिए बनाए गए कानूनों पर चर्चा करेंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, व्यवसायों के लिए उपभोक्ताओं का कितना महत्व होता है। कोई भी व्यवसाय या व्यवसायी अपने सभी कार्यों को उपभोक्ताओं के लिए ही तो करते हैं। यदि उपभोक्ता नहीं होंगे तो व्यवसायों के उत्पादों को खरीदने वाले नहीं होंगे, और यदि व्यवसायों के उत्पाद नहीं बिकेंगे तो व्यवसाय कैसे चलेंगे। तो कहने का अर्थ यह हुआ कि उपभोक्ता व्यवसायों के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इसलिए भारत जैसे किसी भी स्वतंत्र बाजार की अर्थव्यवस्था में उपभोक्ताओं को बादशाह की तरह माना जाता है। हालाँकि पहले ऐसा नहीं था। पहले केवियट एम्प्टर जैसा एक विचार व्यवसायों के मन में हुआ करता था। केवियट एम्प्टर का अर्थ था क्रेता स्वयं चौकन्ना रहे। अर्थात पहले व्यवसायों का यह मानना था कि क्रेताओं की यानी उपभोक्ताओं की ज़िम्मेदारी है कि वह खुद चौकन्ने रहें, वो अपने आप को किसी भी प्रकार के शोषण आदि से बचाएँ, वह खुद वस्तुओं आदि की खरीद के वक्त पूरा ध्यान रखें। लेकिन अब यह सिद्धांत बदलकर केवियट वेंडिटर का सिद्धांत बन गया है। अर्थात विक्रेता को सावधान रहना चाहिए। अर्थात आज के समय में ज़िम्मेदारी विक्रेताओं के ऊपर आ गई है, व्यवसायों के ऊपर आ गई है। व्यवसायों को यह ध्यान देना होता है कि क्रेताओं के साथ किसी भी प्रकार का अनुचित व्यवहार ना हो। जैसे जैसे प्रतियोगिता में वृद्धि हो रही है, बाजारों का आकार बढ़ रहा है, व्यवसायों या कंपनियों की संख्या बढ़ रही है तथा बिक्री व बाजार में कंपनियों द्वारा अपने हिस्से को बनाए रखने या बढ़ाने का प्रयास हो रहा है, वैसे वैसे निर्माता या सेवा प्रदानकर्ता दोषपूर्ण, असुरक्षित उत्पाद, मिलावट, झूठे या गुमराह करने वाले विज्ञापनों, जमाखोरियों, इस तरह के सभी गलत या अनुचित तरीकों को अपनाने से बच रहे हैं। अब उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो ध्यान दें कि उपभोक्ताओं के साथ ऐसे गलत कार्य ना किए जाएँ। इस सिद्धांत या विचार को केवियट वेंडिटर का सिद्धांत कहा जाता है।
तो आइए अब इसके साथ शुरू करते हैं और देखते हैं कि आखिर क्यों यह सिद्धांत बदला, आखिर क्यों यह सोच बदली और कैसे आज के समय में उपभोक्ता संरक्षण को इतना महत्वपूर्ण माना जाता है। उपभोक्ता संरक्षण न केवल उपभोक्ताओं के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह व्यवसाय की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण माना जाता है। यदि हम उपभोक्ताओं के दृष्टिकोण से बात करें तो यह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि सबसे पहले तो ज्यादातर उपभोक्ता अपने खरीद परोक्त के मामले में मुख्य रूप से अज्ञान माने जाते हैं। अर्थात ज्यादातर उपभोक्ताओं को अपने अधिकारों या वस्तु आदि से जुड़े हुए सूचनाओं के बारे में पूरी जानकारी नहीं होती। उनके जानकारी का अभाव उनके शोषण का कारण बन जाता है। इसके अतिरिक्त अधिकतर उपभोक्ता असंगठित पाए जाते हैं। दूर दूर तक फैले होने, अलग-अलग हितों के कारण उपभोक्ताओं का संगठित हो पाना बहुत मुश्किल होता है। हमारे देश में, हमारी अर्थव्यवस्था में लगभग हर प्रकार के संगठन पाए जाते हैं, लेकिन उपभोक्ताओं के संगठन, विशेषकर शक्तिशाली संगठन, बहुत कम पाए जाते हैं। असंगठित होने के कारण कई बार उपभोक्ता अपनी आवाज नहीं उठा पाते, इसलिए उनको संरक्षण देना अनिवार्य हो जाता है। इसके अतिरिक्त उपभोक्ताओं का चौतरफा शोषण किया जाता है। हर तरह से व्यवसायी या मध्यस्थ सभी प्रकार के जो लोग हैं वो लाभ कमाने के लालच में उपभोक्ताओं का शोषण करते हैं। ये तीन बिंदु इस बात को दर्शाते हैं कि उपभोक्ताओं को संरक्षण की आवश्यकता है। अब उपभोक्ताओं के संरक्षण की आवश्यकता केवल इसलिए ही नहीं क्योंकि वो अज्ञान या असंगठित हैं, बल्कि उनके संरक्षण की आवश्यकता इसलिए भी है क्योंकि यह व्यवसायों के हित में माना जाता है। व्यवसाय के दृष्टिकोण से यदि देखा जाए तो सबसे पहले उन्हें उपभोक्ता संरक्षण देने की जरूरत इसलिए है क्योंकि यह उनके खुद के दीर्घकालिक हित में है। जब कोई व्यवसाय स्वयं उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करने की कोशिश करता है तो उपभोक्ताओं व समाज के अन्य वर्गों के मन में उस व्यवसाय की एक अच्छी तस्वीर बनकर आती है, एक अच्छा स्थान वह व्यवसाय समाज में पा लेता है। इसके कारण धीरे-धीरे उस व्यवसाय को ख्याति प्राप्त होती है, वह उपभोक्ताओं के बीच प्रचलित या प्रसिद्ध हो जाते हैं, जिससे न केवल उनके उपभोक्ता उनके साथ वफादार बने रहते हैं बल्कि नए उपभोक्ता भी साथ में जुड़ते रहते हैं। इससे व्यवसाय दीर्घकाल में, लंबे समय में अपने व्यवसाय को चला पाते हैं। इसके अतिरिक्त यह भी तर्क दिया जाता है कि व्यवसाय समाज के संसाधनों का उपयोग करते हैं।
इसलिए यह उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो बदले में समाज को भी कुछ दें, वो समाज के अभिन्न अंग उपभोक्ताओं को संरक्षण प्रदान करें, क्योंकि उन्होंने, व्यवसायों ने अपने संसाधन समाज से ही प्राप्त किए हैं। इसलिए इसे उनका सामाजिक उत्तरदायित्व भी माना जाता है। व्यवसायों को आज के समय में उपभोक्ताओं को संरक्षण देना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि आज सरकारें इस मामले में बहुत सजग हैं। समय समय पर सरकारें हस्तक्षेप करती हैं, कोर्ट या न्यायालय हस्तक्षेप करते हैं कि यदि किसी उपभोक्ता के साथ किसी व्यवसाय या कंपनी ने कोई गलत व्यवहार किया है तो उस व्यवसाय को उसकी बड़ी हानि उठानी पड़ सकती है। इसलिए सरकारी हस्तक्षेप से बचने के लिए भी यह ज़रूरी है कि व्यवसाय उपभोक्ता संरक्षण के कदम उठाए। तो यह बातें इस बात को स्पष्ट कर देती हैं कि चाहे वो उपभोक्ताओं की दृष्टि से हो, चाहे व्यवसाय की दृष्टि से, उपभोक्ताओं को संरक्षण चाहिए, उन्हें संरक्षण दिया जाना चाहिए। इस बात को मानते हुए व ध्यान में रखते हुए सन 1986 में भारत में एक कानून पास किया गया, जिसे उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कहा जाता है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम भारत में उपभोक्ताओं के हितों की सुरक्षा करता है, वह उनके हितों को बढ़ाने की कोशिश करता है। यह अधिनियम उपभोक्ताओं को दोषपूर्ण वस्तुओं, घटिया स्तर की सेवाओं, अनुचित व्यापार क्रियाओं व अन्य प्रकार के शोषण के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करता है। यह उपभोक्ताओं को शक्ति प्रदान करने व उनके हितों की सुरक्षा के लिए उन्हें कुछ महत्वपूर्ण अधिकार प्रदान करता है। आज भारत में यह अधिनियम उपभोक्ता संरक्षण के क्षेत्र में एक मील का पत्थर साबित हुआ है। इसने उपभोक्ताओं को ऐसे कई अधिकार प्रदान किए हैं जिनके कारण आज भारत का उपभोक्ता बहुत सशक्त हो गया है। आइए इन अधिकारों पर चर्चा करें। उपभोक्ताओं के अधिकार मुख्यतः छह वर्गों में बांटे गए हैं। सबसे पहला अधिकार सुरक्षा का अधिकार कहलाता है। इस अधिकार के अंतर्गत भारतीय उपभोक्ताओं को यह अधिकार दिया गया है कि उन्हें किसी भी प्रकार की हानिकारक या जानलेवा वस्तुओं जो जीवन व स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है, वो दिए जाने से बचने का अधिकार है। यानी यदि कोई व्यवसाय उपभोक्ताओं को कोई ऐसी वस्तु या सेवा प्रदान करते हैं जिससे उनके जान माल को हानि हो सकती है, तो उपभोक्ता इसके विरुद्ध शिकायत कर सकते हैं। उपभोक्ताओं को अधिकार है कि उन्हें ऐसी वस्तुएँ या सेवाएँ ना दी जाएँ, उन्हें इनसे सुरक्षा प्रदान की जाए। आइए इसे एक उदाहरण से भी समझते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी कंपनी से कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान जैसे कि एक आयरन या इस्त्री खरीद के लाया।
यदि उसको उपयोग करते वक्त उसमें किसी प्रकार का शॉर्ट सर्किट या किसी प्रकार की ऐसी इलेक्ट्रॉनिक क्षति के कारण उपभोक्ता को नुकसान उठाना पड़ा, उसे किसी प्रकार की चोट लगी या किसी अन्य प्रकार की असुरक्षा मिली, तो वह उपभोक्ता इसके विरुद्ध शिकायत कर सकता है, क्योंकि ऐसा करके एक खराब सामान बेचकर कंपनी ने उपभोक्ता के सुरक्षा के अधिकार का हनन किया है। इस प्रकार यह अधिकार उपभोक्ताओं को क्षति पहुँचाने वाली वस्तुओं या सेवाओं से सुरक्षा प्रदान करता है। इसके पश्चात उपभोक्ताओं को सूचना का अधिकार प्राप्त है। सूचना के अधिकार के अंतर्गत उपभोक्ता जिस वस्तु या सेवा को खरीद रहे हैं या उपयोग कर रहे हैं, उसके संबंध में पूरी जानकारी प्राप्त करने का उन्हें अधिकार है। उन्हें उस वस्तु के घटक यानी वो किन चीजों से बनी है, उसकी निर्माण तिथि, मूल्य, मात्रा, उपयोग करने के दिशा निर्देश, ये सभी चीजें जानने का अधिकार है। यह इस अधिकार के बाद ही हुआ है कि अब कंपनियाँ अपने उत्पादों पर बहुत विस्तृत जानकारियाँ देती हैं। आप किसी भी कंपनी का किसी भी प्रकार का सामान उठा लें, वो छोटे से टॉफी या चॉकलेट से लेके बड़े-बड़े इलेक्ट्रॉनिक सामानों की बात हो, उन सभी के ऊपर यह सूचनाएँ दी जाती हैं कि वह वस्तु कब बनी, उसको उपयोग किस तरह से करना है, उसकी मात्रा, आकार क्या है, उसके घटक क्या है, उसका मूल्य क्या है। इस तरह की सूचनाएँ उपभोक्ताओं को दी जाती हैं क्योंकि उन्हें सूचना का अधिकार है। तीसरा अधिकार चयन का अधिकार है, यानी उपभोक्ताओं को इस बात का अधिकार है कि वह अपने मन मुताबिक चयन करके अपने लिए उचित सेवाएँ या वस्तुएँ ले सकें, उपयोग कर सकें। उन्हें कोई भी व्यवसाय या अन्य व्यक्ति दबाव नहीं डाल सकता या उन पर दबाव नहीं बनाया जा सकता कि वह एक विशेष प्रकार की वस्तु का ही सेवन करें। जब एक उपभोक्ता कोई वस्तु खरीदने जाता है तो उन्हें इस बात का अधिकार है कि उन्हें उस वस्तु के विभिन्न प्रकारों को चुनने का अधिकार मिले। इन तीन अधिकारों को उपभोक्ताओं के मुख्य अधिकार कहा जा सकता है। अगले तीन अधिकार इन तीन अधिकारों को मजबूती प्रदान करने के लिए बनाए गए हैं। जैसे कि चौथा अधिकार है शिकायत का अधिकार, यानी यदि किसी उपभोक्ता के उपरोक्त तीन अधिकारों में से कोई अधिकार का हनन किया जाता है तो उसके पास इस बात का अधिकार है कि वह उसके विरुद्ध शिकायत कर सकते हैं। अब सोचिए, यदि शिकायत का ही अधिकार नहीं होता तो उपरोक्त तीन अधिकारों का क्या काम था? यदि उन अधिकारों का हनन भी किया जाता तो उपभोक्ता शिकायत ही नहीं कर पाते। इसलिए शिकायत का अधिकार एक महत्वपूर्ण अधिकार है। उपभोक्ता अपने साथ हुए किसी भी अनुचित व्यवहार के विरुद्ध शिकायत कर सकते हैं, चाहे तो वो कंपनी को शिकायत करें या सरकार के सामने, पुलिस के सामने या न्यायालयों में जाकर शिकायत करें।
शिकायत के अधिकार के कारण ही आज कई समझदार व्यवसायिक इकाइयों ने अपने व्यवसायों में, अपने फर्मों में स्वयं शिकायत व उपभोक्ता सेवा कक्षों की स्थापना करी है, ताकि वो अपने उपभोक्ताओं की शिकायतों का तुरंत कुशलतापूर्वक निपटारा कर सके। इस बात को आपको ध्यान रखना है, कई बार परीक्षाओं में यह पूछा जाता है कि किस अधिकार के कारण कंपनियाँ अपने यहाँ पर शिकायत कक्ष या सेल बनाती हैं। पांचवा अधिकार है क्षतिपूर्ति का अधिकार। इसके अंतर्गत एक उपभोक्ता को इस बात का अधिकार है कि यदि उसके साथ वाकई कुछ गलत हुआ है तो उसके कारण उसे हुई जान माल की जो भी हानि है, उस हानि या उस क्षति के बदले उसे एक उचित हर्जाना या क्षतिपूर्ति की जाए। छठा अधिकार उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार है। यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण अधिकार माना जाता है, क्योंकि यदि उपभोक्ताओं को अपने अन्य पाँच अधिकारों का ज्ञान ही नहीं है, उन्हें उस बात की सूचना ही नहीं है, शिक्षा ही नहीं है, तो वह उन अधिकारों का उपयोग कैसे करेंगे? इसलिए यह जरूरी हो जाता है कि उपभोक्ताओं को अपने अधिकारों की जानकारी हो। इसे भी एक अधिकार का रूप दिया गया है, जिसके अंतर्गत उपभोक्ता अपने अधिकारों को जान सकते हैं। सरकारें व कंपनियाँ इसके लिए कदम उठाती हैं कि उपभोक्ताओं को अपने अधिकारों के बारे में अच्छे से पता हो। तो इस प्रकार हमने देखा कि भारत में उपभोक्ताओं को ये छह बहुत महत्वपूर्ण अधिकार दिए गए हैं। लेकिन जब कभी भी किसी भी स्थिति में किसी व्यक्ति या समूह को यदि कुछ अधिकार दिए जाते हैं तो उन्हें संतुलित करने के लिए साथ में कुछ कर्तव्यों का होना भी अनिवार्य है, अन्यथा अधिकारों का गलत उपयोग किया जा सकता है। इसलिए उपभोक्ताओं को कुछ कर्तव्य भी निभाने होते हैं, उन्हें कुछ दायित्व भी पूरे करने होते हैं। आइए उनके कुछ प्रमुख दायित्वों पर चर्चा करें। उपभोक्ताओं का सबसे पहला दायित्व है कि उन्हें बाजार में उपलब्ध विभिन्न वस्तु व सेवाओं के संबंध में जानकारी रखनी होगी। ये उपभोक्ताओं की जिम्मेदारी है कि वो जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करें, वस्तुओं का चयन करने की कोशिश करें। दूसरा, उनकी यह भी जिम्मेदारी है कि वह केवल मानक वस्तुओं को ही खरीदें। वह वस्तुओं को खरीदते वक्त उनके गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए, उन पर विश्वास प्राप्त करने के लिए यह देखें कि वो वस्तुएँ मानक गुणवत्ता की हैं कि नहीं। आज भारत में विभिन्न प्रकार की वस्तुओं की गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए कई प्रकार के मानक बनाए गए हैं। जैसे कि यदि आप बिजली के उपकरण खरीदते हैं तो आपको उस पर आईएसआई मानक देखना अनिवार्य है, या आईएसआई मानक इस बात की पुष्टि करता है कि यह बिजली उपकरण पूरी तरह से सुरक्षित है, इसे जाँच परख कर बनाया गया है। इसी प्रकार जवाहरात या ज्वेलरी खरीदते वक्त हॉलमार्क का निशान है। कृषि उत्पादों को खरीदते वक्त एग मार्क का निशान है। खाने पीने की वस्तुओं या पैकेज्ड फ़ूड को खरीदते वक्त एफपीओ का निशान है। ऐसे कई मानक निशान हैं जिन्हें देखकर एक उपभोक्ता खुद को इस बात की गारंटी दे सकता है कि वह एक मानक या अच्छी वस्तु खरीद रहा है। यह देखना और ऐसी वस्तुएँ ही खरीदना उपभोक्ता की ज़िम्मेदारी है। यदि आप बिना मानक की वस्तुओं को खरीदते हैं तो उससे यदि आपको कोई क्षति होती है तो इसमें आपकी ही गलती मानी जाएगी। इसके अतिरिक्त मूल्य व शुद्ध वज़न, उत्पादन व उपयोग करने के तरीके, उनकी अंतिम तिथि, इन सब की सूचनाओं के लिए लेबल को पढ़ना भी उपभोक्ताओं की ज़िम्मेदारी है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आपके साथ सही व्यवहार हो, अपनी दृढ़ता का परिचय देना भी आपकी ज़िम्मेदारी है। यानी आपको डट कर अपनी बात को रखना होगा, इस बात को सुनिश्चित करना होगा कि आपने कोशिश की कि आपके साथ कोई गलत व्यवहार नहीं हुआ है। इसके अलावा लेन देन में पूरी ईमानदारी बरतना, केवल कानून सम्मत वस्तुओं व सेवाओं को खरीदना, कालाबाजारी, जमाखोरी जैसे अनुचित आचरणों में शामिल ना होना, ये उपभोक्ताओं की ज़िम्मेदारी है। आज हम यह देखेंगे कि इस अधिनियम के प्रावधानों को लागू करने के लिए व उपभोक्ताओं को उचित संरक्षण उचित समय पर प्रदान करने के लिए भारत में कैसे एक तीन स्तरीय प्रणाली बनाई गई है, एक तीन स्तरीय व्यवस्था बनाई गई है। यह व्यवस्था यह सुनिश्चित करती है कि उपभोक्ताओं के विभिन्न प्रकार की जरूरतों या शिकायतों को सही समय पर निपटाया जाए। इसके अंदर जो निवारण एजेंसियाँ हैं, उन्हें तीन स्तरों में बांटा गया है, जिला स्तर, राज्य स्तर व राष्ट्रीय स्तर। यह एक तीन तंत्रीय व्यवस्था है जो उपभोक्ता संरक्षण के सभी पहलुओं को अच्छे से भारत में लागू कराने की कोशिश करती है। इन तीनों स्तरों के कार्य प्रणाली को समझने से पहले आइए आज यह पहले जान लेते हैं कि इस कानून में, इस अधिनियम में उपभोक्ता किसे कहा जाता है। हम आम भाषा में तो उपभोक्ता समझते ही हैं, ऐसा व्यक्ति जो वस्तुओं या सेवाओं का सेवन करता है, लेकिन इस अधिनियम के अंदर एक विशेष परिभाषा दी गई है। इस परिभाषा का अर्थ यह निकल के आता है कि उपभोक्ता उस व्यक्ति को माना जाता है जो किसी प्रतिफल के बदले किसी वस्तु को या तो खरीदता है या भाड़े पर लेता है। उस वस्तु या सेवा का खरीदने या भाड़े का जो मूल्य है, या तो उस व्यक्ति ने उसका भुगतान कर दिया हो या वचन दिया हो कि वो एक निश्चित तिथि में करेगा, या आंशिक भुगतान करके बाकी का भुगतान आगे करने का वचन दिया हो। ऐसा व्यक्ति जो इस प्रकार से वस्तु या सेवाओं को खरीदता या भाड़े पर लेता है, उसे इस अधिनियम में उपभोक्ता माना जाता है।
अब इसके आगे जब किसी उपभोक्ता के साथ किसी प्रकार का कोई अनुचित व्यवहार होता है तो वह उपभोक्ता अपनी शिकायत को लेकर निवारण एजेंसियों के पास जाता है। जैसा कि मैंने बताया, भारत में ये एजेंसियाँ तीन स्तरों पर है। सबसे पहला है जिला स्तर, जहाँ इन एजेंसियों को जिला फोरम कहा जाता है, जो भारत के विभिन्न जिलों में स्थापित किए गए हैं। जिला फोरम में एक प्रधान व दो दूसरे सदस्य होते हैं, जिनमें से कम से कम एक महिला होना अनिवार्य है। इन सभी की नियुक्ति राज्य सरकारें करती हैं। शिकायत किसी भी उपयुक्त जिला फोरम के पास की जा सकती है। शर्त यह है कि वस्तुओं या सेवाओं का मूल्य या उनसे जुड़े क्षतिपूर्ति का दावा 20 लाख रुपए से अधिक नहीं होना चाहिए। यानी 20 लाख रुपए तक के दावों के लिए उपभोक्ता जिला फोरम में जाकर शिकायत कर सकते हैं। यदि पीड़ित उपभोक्ता जिला फोरम के आदेश से संतुष्ट नहीं होते तो वो आदेश पारित होने के 30 दिनों के अंदर राज्य कमीशन के पास जाकर अपील कर सकते हैं, जो कि जिला फोरम से ऊपर का स्तर होता है। तो पहला स्तर हो गया जिला फोरम, जहाँ 20 लाख रुपए तक के दावों की शिकायत की जा सकती है। दूसरा स्तर है राज्य फोरम या राज्य कमीशन। भारत में करीब 36 राज्य कमीशन है। प्रत्येक राज्य स्तरीय कमीशन या आयोग में एक प्रधान व कम से कम दो सदस्य होने चाहिए, जिनमें से एक महिला होना अनिवार्य है। इनकी नियुक्ति राज्य सरकारें करती हैं। एक उपभोक्ता अपनी शिकायत को एक उपयुक्त संबंधित राज्य कमीशन में कर सकता है, लेकिन शर्त यह है कि दावे का मूल्य 20 लाख रुपए से अधिक व एक करोड़ रुपए तक हो। यानी 20 लाख से एक करोड़ रुपए तक के दावे या शिकायतों को हम सीधे राज्य कमीशन में ले जा सकते हैं। राज्य कमीशन में शिकायत करने के फिर दो तरीके हो गए। जैसा कि हमने पहले देखा, यदि जिला फोरम के आदेश से उपभोक्ता संतुष्ट नहीं है तो वो अपने 20 लाख तक के मामलों को भी राज्य कमीशन में ले जा सकता है। बस शर्त यह थी कि पहले जिला फोरम में शिकायत हो, वहाँ संतुष्ट ना होने पर ही उसे राज्य कमीशन में लाया जाए। लेकिन यदि मामला 20 लाख से अधिक और एक करोड़ तक का हो तो सीधा राज्य कमीशन में भी शिकायत की जा सकती है। अब यदि एक उपभोक्ता राज्य कमीशन के आदेश से संतुष्ट नहीं है तो वह फिर राष्ट्रीय कमीशन में उसके विरुद्ध 30 दिनों के अंदर शिकायत कर सकते हैं। अब राष्ट्रीय कमीशन का अधिकार क्षेत्र पूरा देश है। पूरे देश में एक राष्ट्रीय कमीशन है, जिसका एक प्रधान होता है तथा कम से कम चार दूसरे सदस्य होने चाहिए। इनमें से एक महिला होनी चाहिए। इनकी नियुक्ति केंद्र सरकार करती है। राष्ट्रीय कमीशन में शिकायत तभी की जा सकती है जब वस्तु और सेवाओं का मूल्य या क्षतिपूर्ति का दावा एक करोड़ रुपए से अधिक का हो।
इसका अर्थ यह हुआ कि राष्ट्रीय कमीशन में भी दो प्रकार से शिकायतें की जा सकती हैं। या तो आपने कोई शिकायत पहले राज्य कमीशन में की होगी, वहाँ से आप संतुष्ट नहीं होंगे तो आप राष्ट्रीय कमीशन में आ सकते हैं, भले ही मूल्य एक करोड़ से कम का हो। लेकिन यदि मूल्य एक करोड़ से अधिक का हो तो आप सीधे राष्ट्रीय कमीशन में जाकर शिकायत कर सकते हैं। यदि आप राष्ट्रीय कमीशन के फैसले से भी संतुष्ट नहीं हैं, वह फैसला जो आपने सीधा राष्ट्रीय कमीशन में किया था, यानी यदि आपकी शिकायत एक करोड़ रुपए से अधिक की थी और आप राष्ट्रीय कमीशन के द्वारा पारित आदेश से संतुष्ट नहीं हैं, तो आप उसके विरुद्ध देश के उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में शिकायत कर सकते हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि केवल तभी अपील भारत के सुप्रीम कोर्ट में की जा सकती है जब वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य एक करोड़ से अधिक हो। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि भारत में उपभोक्ताओं के पास कई अवसर हैं अपनी शिकायत को निपटाने के। यदि हमने जिला फोरम में शिकायत की और हम संतुष्ट नहीं हैं तो हम उसे राज्य फोरम में ले जा सकते हैं। यदि हम वहाँ संतुष्ट नहीं है तो उसे हम राष्ट्रीय कमीशन में ले जा सकते हैं। यदि हमारी वस्तुओं का मूल्य एक करोड़ से अधिक का है तो हम राष्ट्रीय कमीशन में और वहाँ संतुष्ट ना होने पर उच्चतम न्यायालय में भी जा सकते हैं। इस प्रकार एक बहुत ही कुशल तंत्र बनाया गया है ताकि उपभोक्ताओं को अपनी शिकायतों का उचित निपटारा मिल सके। अब सवाल यह आता है कि इन आयोग या कमीशनों में शिकायत कौन कर सकता है? एक तो स्पष्ट है कि उपभोक्ता स्वयं अपने विरुद्ध हुए गलत व्यवहार को लेकर शिकायत कर सकते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त उपभोक्ता संगठन भी किसी उपभोक्ता के बदले जाकर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इसके अतिरिक्त कोई केंद्र सरकार या राज्य सरकार भी स्वयं चाहे तो किसी कंपनी के विरुद्ध इन कमीशनों में शिकायत कर सकती है। इसके अलावा कई अनेक समान हित रखने वाले उपभोक्ता मिलकर या उनके जगह कोई एक उनके लिए जाकर इन कमीशनों में शिकायत कर सकता है। इसके अलावा यदि कोई उपभोक्ता मृत है तो उसके कानूनी उत्तराधिकारी भी शिकायत कर सकते हैं। अब जब इन आयोग या कमीशनों में शिकायत की जाती है तो अगला सवाल यह आता है कि उपभोक्ताओं को बदले में क्या राहत मिलेगी, यानी उनके लिए उपलब्ध राहतें क्या-क्या हैं। आइए कुछ महत्वपूर्ण राहतों पर चर्चा करें। सबसे पहला, ये आयोग या कमीशन यह आदेश दे सकते हैं कि वह वस्तु जिसमें कोई दोष या वह सेवा जिसमें कोई कमी थी, उससे देने वाली कंपनी उसे दूर करे, उपभोक्ता को दोष रहित वस्तु प्रदान करे।
दूसरा, यदि उपभोक्ता दोष को ठीक करके दिए जाने के बाद भी संतुष्ट ना हो तो उस दोषपूर्ण वस्तु को बदल कर उसके जगह एक दोष मुक्त वस्तु दिए जाने का भी प्रावधान है। इसके अतिरिक्त वस्तुओं और सेवाओं के लिए किए गए भुगतान की वापसी करने का प्रावधान भी है, यानी यदि वस्तु को ठीक नहीं किया जा सकता या बदला नहीं जा सकता तो कंपनी उनके पैसे वापस करे, उपभोक्ताओं को उनके भुगतान की राशि वापस दी जाएगी। इसके अतिरिक्त विरोधी पक्ष की लापरवाही के कारण यदि उपभोक्ता को किसी प्रकार की हानि हुई है या चोट लगी है या किसी प्रकार की जान माल की क्षति हुई है तो उस क्षतिपूर्ति के रूप में एक उचित राशि का भुगतान या हर्जाना दिए जाने का भी प्रावधान है। उचित परिस्थितियों में दंड स्वरूप एक बड़ी क्षति का भुगतान करने का भी प्रावधान है। अनुचित या प्रतिबंधित व्यापारिक क्रियाओं को रोकना तथा उनकी पुनरावृत्ति ना होने देने का अधिकार भी इन कमीशनों के पास है। खतरनाक वस्तुओं की बिक्री पर रोक लगाना, विक्रय के लिए रखी गई हानिकारक वस्तुओं को वापस ले लेना, इस तरह के कई प्रावधान हैं जिनके द्वारा उपभोक्ताओं को राहत पहुंचाई जाती है। तो हमने इस प्रकार देखा कि भारत में उपभोक्ता शिकायतों के निपटारे के लिए न केवल पहले उपभोक्ताओं को अंकित किया गया है, उनको पहचाना गया है, उपभोक्ताओं को परिभाषित किया गया है, बल्कि यह भी सुनिश्चित किया गया है कि शिकायत कौन कर सकता है। केवल उपभोक्ता ही नहीं बल्कि कई अन्य ऐसे समूह भी हैं जो उपभोक्ताओं के लिए शिकायत कर सकते हैं। शिकायतें अलग-अलग स्तरों पर की जा सकती हैं, वो बदले में कई प्रकार की राहतों का प्रावधान है। अब यहाँ पर अगली महत्वपूर्ण सूचना यह आती है कि कई बार कई उपभोक्ता अपने साथ हुए गलत व्यवहार की शिकायत करने योग्य नहीं होते या समर्थ नहीं होते। ऐसे में उन्हें सहायता की आवश्यकता होती है। ऐसे में भारत में कई गैर सरकारी संगठनों यानी एनजीओ की स्थापना की गई है, जिनकी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका भारतीय उपभोक्ता संरक्षण के क्षेत्र में पाई जाती है। भारत में उपभोक्ताओं के संरक्षण व उनको बढ़ावा देने के लिए, उसके प्रवर्तन के लिए कई उपभोक्ता संगठन या गैर सरकारी संगठनों की स्थापना की गई है। ये ऐसे संगठन हैं जो लोगों के कल्याण के लिए कार्य करते हैं, इनका अपना संविधान होता है तथा इनमें सरकारी हस्तक्षेप नहीं होता। भारत में इस तरह के संगठन ऐसे कई कार्य करते हैं जो उपभोक्ताओं को रक्षा प्रदान करते हैं, जैसे कि ये उपभोक्ताओं के प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाते हैं, सेमिनार कराए जाते हैं, कार्यशालाएँ लगाई जाती हैं, जिनके द्वारा उपभोक्ताओं को सूचना प्रदान की जाए, उन्हें इसके लिए प्रशिक्षित किया जाए कि वो कैसे अपने हक के लिए, अधिकार के लिए लड़ सकते हैं। इसके अतिरिक्त उपभोक्ताओं की समस्याओं या उनसे जुड़ी हुई कानूनी रिपोर्ट को तैयार करना, राहत व हित कार्यों में उससे जुड़े हुए ज्ञान प्रदान करना, वह इससे जुड़ी सभी जानकारियों को उपभोक्ताओं तक पहुंचाना, इसके लिए कई एनजीओ या संगठन अपने प्रकाशन या मैगजीन प्रकाशित करते हैं, तरह-तरह के प्रकाशनों को निकालते हैं जिन्हें पढ़कर भी उपभोक्ता सचेत हो सकते हैं। प्रतियोगी ब्रांड के गुणों की तुलनात्मक जांच के लिए कई बार ऐसे संगठन स्वयं उत्पादों की जांच कराते हैं, प्रयोगशालाओं में उन्हें लेके जाते हैं, उनकी गुणवत्ता की जांच कराते हैं और समय-समय पर ऐसे जांच के परिणामों को प्रकाशित करते हैं। बेईमान, शोषणकर्ता व अनुचित व्यापारिक क्रियाओं को करने वाले विक्रेताओं को प्रतिवाद करना तथा उनके लिए कार्यवाही करने के लिए उपभोक्ताओं को प्रोत्साहित करना, यह भी इन संगठनों का एक महत्वपूर्ण कार्य है। इसके अतिरिक्त जरूरत पड़ने पर उपभोक्ताओं को कानूनी सहायताएं प्रदान करना भी ऐसे एनजीओ करते हैं। तो इन बातों से यह स्पष्ट हो जाता है कि भारत में जितने भी इस प्रकार के संगठन हैं या एनजीओ हैं, उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि भारत में अधिकतर उपभोक्ता ज्ञान रहित हैं, असंगठित हैं, वह उनमें इतना सामर्थ्य नहीं है कि वो अपने अधिकारों के लिए लड़ सकें। इसलिए भारत जैसे देश में इस तरह के संगठनों की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। ऐसे अनेक संगठन हमारे देश के विभिन्न राज्यों या शहरों में पाए जाते हैं। इनमें से कुछ संगठनों के नाम हमें पता होने चाहिए, जैसे कि उपभोक्ता समन्वय परिषद जो कि दिल्ली में है, कॉमन कॉज जो कि दिल्ली में है। दिल्ली में ही एक और संगठन है वॉइस के नाम से, जिसे उपभोक्ता शिक्षण हितार्थ स्वयंसेवी संगठन कहा जाता है। अहमदाबाद में सीईआरसी के नाम से, यानी उपभोक्ता शिक्षण व अनुसंधान केंद्र के नाम से एक संगठन है। अहमदाबाद में ही उपभोक्ता संरक्षण परिषद यानी सीपीसी के नाम से एक संगठन है। ऐसे अनेक संगठन भारत के अन्य राज्यों व शहरों में भी हैं जो तत्पर होकर भारतीय उपभोक्ताओं के संरक्षण के लिए कार्य करते हैं। हम आप हम सब भी कहीं ना कहीं उपभोक्ता की भूमिका निभाते हैं। तो यह अध्याय पढ़ के हमें ना केवल इसे एक अध्याय के रूप में लेना चाहिए, बल्कि हमें अपने उपभोक्ता ज्ञान को भी बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। हम जब किसी भी वस्तु या उत्पाद का सेवन करें तो हमें अपने अधिकारों व कर्तव्यों का ध्यान रखना चाहिए। व यदि कोई कंपनी किसी प्रकार का गलत काम करती है तो हमें उसके विरुद्ध शिकायत करनी चाहिए, ताकि हमारे साथ जो घटना हुई ऐसा वह कंपनी अन्य उपभोक्ताओं के साथ ना कर सके। ऐसा करके हम अपने जागरूक उपभोक्ता होने के दायित्वों को निभा सकते हैं। तो बच्चों, इस अध्याय के दोनों भागों में हमने उपभोक्ता संरक्षण से जुड़ी हुई बहुत सारी सूचनाओं या जानकारियों को बारीकी से देखा। हमने देखा कि कैसे भारत ने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित करके दुनिया के सामने एक उदाहरण प्रस्तुत किया। भारत उन चुनिंदा देशों में से था जिन्होंने सबसे पहले उपभोक्ताओं के संरक्षण के लिए ऐसे पुख्ता कदम उठाए। भारत का उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम न केवल उपभोक्ताओं को परिभाषित करते हुए यह बताता है कि उपभोक्ता उन्हें कहा जाएगा जो एक प्रतिफल के बदले वस्तुओं को या तो तुरंत खरीदते हैं या भाड़े पर लेते हैं। ऐसे उपभोक्ता वस्तुओं व सेवाओं का उपभोग करते वक्त कुछ अधिकारों के लिए अधिकृत किए गए हैं, चाहे वो सुरक्षा का अधिकार हो, वो चयन का अधिकार हो, वो सूचना का अधिकार हो, वो शिकायत करने का अधिकार हो, वह क्षतिपूर्ति का अधिकार हो, या इन सभी अधिकारों की जानकारी यानी शिक्षा का अधिकार हो। ये सभी अधिकार भारतीय उपभोक्ताओं को बहुत सशक्त बनाने का काम करते हैं। लेकिन साथ ही साथ ये अधिनियम बहुत संतुलित तरीके से उपभोक्ताओं को उनके दायित्व भी बताता है। अपने अधिकारों को पाने के लिए ये जरूरी है कि हम अपने कर्तव्यों या दायित्वों को निभाएँ। हम सामान खरीदते वक्त बिल लें यानी रसीद प्राप्त करें, हम केवल मानक वस्तुओं को खरीदें, हम पर्यावरण का ध्यान रखें, हम सभी सूचनाओं को पढ़ें, हम वस्तुओं की जानकारी प्राप्त करें ताकि हम एक जागरूक उपभोक्ता बन सकें। इन सब के बाद भी यदि हमारे साथ किसी प्रकार का दुर्व्यवहार होता है, किसी प्रकार की क्षति होती है, तो हम तुरंत उसकी शिकायत करें। एक उचित फोरम को चुनें। यदि हमारी शिकायत 20 लाख तक की है तो हम जिला फोरम में जाएँ, यदि वो 20 लाख से 1 करोड़ तक की है तो हम राज्य कमीशन में जाएँ, यदि वह 1 करोड़ से अधिक है तो हम राष्ट्रीय कमीशन में जाएँ। जब तक हमारे अधिकार हमें ना मिल जाएँ, जब तक हमारी उचित शिकायत का निपटारा ना हो जाए, हम अपने अधिकारों के लिए लड़ते रहें। यदि हम किसी भी वजह से इन अधिकारों को पाने या अपनी शिकायतों को निपटान करने में असमर्थ हैं तो हम उसके लिए संगठित हों, संगठन बनाएँ, या जो पहले से बने हुए गैर सरकारी संगठन हैं, एनजीओ हैं, उनसे जुड़ें, उनके पास जाएँ और सहायता मांगें। इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए यदि हम कार्य करेंगे तो हम भारतीय अर्थव्यवस्था को उसके सबसे महत्वपूर्ण अंग यानी उपभोक्ताओं के लिए एक सुरक्षित स्थान बना पाएँगे। मैं आशा करता हूँ कि यह अध्याय पढ़ के न केवल आपको यह अध्याय समझ आया होगा, बल्कि आपको एक उपभोक्ता के तौर पर भी जागरूकता व जानकारी मिली होगी। इस अध्याय व आज के इस भाग में इतना ही। धन्यवाद।